Hi guys, test paper कैसा हुआ सबका? बहुत अच्छी बात है। अब मैं इस वीडियो के अंदर ये कंप्लीट एक गाइडेंस सेशन वीडियो रहेगा, डिटेल वीडियो रहेगा, and I will upload that video on YouTube as well. जो स्टूडेंट गूगल ड्राइव में देख रहे हैं या सिर्फ यूट्यूब से पढ़ाई कर रहे हैं, या आप लोग भी भूल जाओ तो दोबारा इस वीडियो को देख लेना कि ऑडिट को पढ़ना कैसे है। मेरे पास आज मैंने यहाँ पे तकरीबन एक घंटे काफी स्टूडेंट से बात की और कुछ कॉमन क्वेश्चंस हैं जो कि मैं आपके सामने लेकर आया हूं, उनका सॉल्यूशन। सबसे पहले मैं ऑडिटिंग से बात करूंगा और फिर बात करूंगा कि आपका ग्रुप वन में अगर सिलेबस पेंडिंग है तो क्या करना है, ग्रुप टू की क्लासेस पेंडिंग है तो क्या करना है, ऑडिटिंग की क्लासेस आपका बैकलॉग पेंडिंग है तो आपको कैसे मैनेज करना है। I will cover everything, but पहला स्टेप मैं कवर करूंगा कि ऑडिटिंग को पढ़ना कैसे है। समझ तो सब आ गया, लिख नहीं पा रहे हैं, क्वेश्चन तो समझ आ गया, पॉइंट याद नहीं आ रहे हैं, तो इस तरह की आपकी बहुत सारी क्वेरीज हो सकती है। In this video everything will be covered, बस आपने इसको फॉलो करना है। देखिए, जब भी हम कोई काम करते हैं तो हर काम का एक प्रोसेस होता है। किसी भी काम को करने के मल्टीपल स्टेप्स हो सकते हैं। एक काम को पूरा करने के लिए चार स्टेप है, तो अगर आप एक स्टेप करेंगे तो आपका वो काम कंप्लीट नहीं माना जाएगा, इट्स स्टिल इनकम्प्लीट। तो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग आपको पता होना चाहिए कि अगर ऑडिटिंग का टेस्ट मैं लिखने जा रहा हूं तो उससे पहले मेरी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी, मुझे क्या-क्या करना चाहिए था उसके रिवीजन के लिए। Treat this test paper as a exam, कि भाई रियल का एग्जाम जो हमारा मेन आई से एग्जाम लेने वाला है उसी एग्जाम को मैं लिखने जा रहा हूं। आपको इस तरह से सबसे पहले तो एक फील लेना पड़ेगा और इसको एक इंपॉर्टेंस देनी पड़ेगी। जब तक आप किसी चीज को इंपॉर्टेंस नहीं देंगे, प्रायोरिटाइज नहीं करेंगे, उसको सीरियसली नहीं लेंगे, आप उसमें कामयाब नहीं हो सकते, उसमें आप अच्छे नंबर नहीं स्कोर कर सकते। तो ये तो हो गया बेस, आधार मेरी आज की स्पीच का, मेरे आज के गाइडेंस सेशन का। अब मैं आपको बता रहा हूं कि आपको अगर टेस्ट पेपर देना है, जैसे अगला जो हमारा टेस्ट है टेस्ट पेपर फोर, आज के टेस्ट के बाद अगला टेस्ट हम नेक्स्ट फाइव टू सिक्स डेज में लेंगे, और जो बच्चे यूट्यूब पे देख रहे हैं चाहे उनका टेस्ट हो या ना हो, वो इस गाइडेंस को फॉलो करके अपनी तैयारी कर सकते हैं। आपका जो स्टेप नंबर वन है, कुछ भी ना समझ आए मैं टाइम दूंगा क्वेरी पूछने का, बीच में ना रोकें प्लीज। स्क्रीन लेकर आइएगा निवास भाई, स्क्रीन लेकर आइएगा प्लीज। हाँ जी, आपका जो स्टेप नंबर वन है वो आपको लेनी है क्लास। आपने लेक्चर को क्या करना है बेटा, कंप्लीट करना है। पीछे का नहीं हुआ उस पर भी मैं आऊंगा, लेकिन अभी मैं मान के चल रहा हूं आपका लेक्चर कंप्लीटेड है, आपका उसमें कुछ भी पेंडिंग नहीं है। This will be your step number one. इसके बाद आपने क्या करना है, जैसे ही आपने लेक्चर को कंप्लीट किया, तो यहाँ पे दो फेजेस आएँगे। एक एक चैप्टर को कंप्लीट करने में, let's say audit of item of financial statement को कंप्लीट करने में we will take five to six lectures. तो आपने क्या करना है, घर जाने के बाद स्टेप नंबर टू है ये, डेली लेक्चर का सिर्फ रिवीजन करना है। अगर आप ऐसा करते हो ना तो आपका स्टेप नंबर वन कंप्लीट हो गया, मतलब आपने लेक्चर ले लिया और उस लेक्चर का एक बार जाके बस रीडिंग कर ली, रीड आउट कर लिया, आपका वो एक पोर्शन ऑफ वर्क कंप्लीट हो गया है। स्टेप नंबर टू इसमें आता है, इसको आप स्टेप वन के साथ मर्ज भी कर सकते हैं, अलग से भी कर सकते हैं, कि जैसे ही आपके लेक्चर कंप्लीट हुए, आपने लेक्चर का रिवीजन कंप्लीट कर लिया, आपने फुल चैप्टर को रिवाइज करना है, पूरे चैप्टर को बैठकर। भाई पहला स्टेप हो गया, पाँच दिन हमने डेली रिवीजन कर लिया। अगर आपका ऑलरेडी कंप्लीटेड है तो मैं मान के चल रहा हूं आपने डेली रिवीजन किया, नहीं किया तो एक बार बैठ के आपने फुल चैप्टर क्या कर देना है, रिवाइज करना है तसल्ली से, आराम से, तीन घंटे, चार घंटे, छह घंटे, आठ घंटे, जिस स्टूडेंट को जितना टाइम लगे उतना लगाओ। स्टेप नंबर थ्री पे क्या आएगा? स्टेप नंबर थ्री, यहां आपने फुल क्वेश्चन बैंक को कवर करना है उस रेलेवेंट चैप्टर का। यहां पे क्वेश्चन बैंक को कवर करने के लिए आप क्या देख सकते हो बेटा, वीडियो देख सकते हो, पूरी प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है, यूट्यूब पे अवेलेबल है, वहाँ जाके देख सकते हो। हालाँकि मैं क्लास में भी कवर कर रहा हूँ, हम already I think audit report वगैरह चैप्टर का कर चुके। आज मैं चैप्टर टू का कवर करने के मूड में था, लेकिन आप लोगों ने टेस्ट पेपर नहीं दिया था तो मुझे लगा लिखवाना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? यहाँ तक आ गए आप, क्वेश्चन बैंक की वीडियो हो गई। इसके बाद आपने क्या करना है, स्टेप नंबर फोर, आईसीएआई का स्टडी मटेरियल उठाना है, है या नहीं है? उसकी थैली उतारनी है और उसको नए तरीके से एक तरह से अनबॉक्सिंग करनी है उसकी, उसको पहली बार उसको नमन करना है। चलो ये हो गया मजाक। अब आपने क्या करना है बेटा, अब आपको पता है मेरी किताब और आईसीएआई की किताब में फ्लो में बहुत चेंज है, लेकिन आप आज उस लेवल पे आ चुके हो कि अगर मान लो आईसीएआई के चैप्टर वन में कुछ दो कंसेप्ट अलग से कवर्ड हैं, मान लो आईसीएआई ने एंगेजमेंट, मैं बता भी रहा हूं आपको साथ साथ, आईसीएआई ने चैप्टर वन में हमारा चैप्टर नाइन कवर किया हुआ है, हमारा बुक का चैप्टर नाइन उसके वन में है, आखिरी में तीन कंसेप्ट, आप उनको स्किप कर देना। आईसीएआई का जो लास्ट चैप्टर है वो हमारा चैप्टर वन ही है, जो आईसीआई का लास्ट चैप्टर है, ऐसे टू टू हंड्रेड टेन और ट्वेंटी, वो हमने चैप्टर वन में ही डाल दिया है। तो थोड़ा सा फ्लो आपको ऊपर नीचे मिलेगा, लेकिन बहुत ज्यादा ऊपर नीचे नहीं है। तो आपने क्या करना है, ऐसे स्टडी मटेरियल को पिक करना है। लेट से आपका अगला टेस्ट है chapter one two three four five. आज आपने चैप्टर वन रिवाइज कर लिया, आपने पूरे क्वेश्चन बैंक की वीडियो देख ली, अब आपने आईसीआई स्टडी मटेरियल उठाना है। आपने क्या करना है, रेलेवेंट चैप्टर के आईसीआई स्टडी मटेरियल क्वेश्चंस को बस रिव्यू करना है। देखो, अगर आप मेरे स्टूडेंट हो तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रहा हूं, आईसीआई स्टडी मटेरियल का हर एक क्वेश्चन मेरे क्वेश्चन बैंक में कवर्ड है, नए स्टडी मटेरियल का हर एक क्वेश्चन। लेकिन ऐसा जरूर हो सकता है कि आप आईसीआई स्टडी मटेरियल का चैप्टर वन जब रिवाइज करेंगे, क्वेश्चन देखेंगे, तो आपको तीन क्वेश्चन मेरे क्वेश्चन बैंक में ना मिले चैप्टर वन में। तो इसका मतलब ये नहीं है कि मेरे क्वेश्चन बैंक में नहीं है वो, मैंने उसको उसके रेलेवेंट कंसेप्ट के साथ किसी दूसरे चैप्टर में इंक्लूड किया हुआ है। तो आईसीआई स्टडी मटेरियल के ऊपर आप समय जरूर लगाइएगा, पांच से सात मिनट, क्योंकि मैं मान के चलता हूं यार, we are also human being, हमारे पार्ट पे भी कुछ क्लरिकल मिस्टेक्स हो सकती हैं, गलतियां हो सकती हैं, और एक बार दोबारा गो थ्रू करने में it will take five to ten minutes, क्योंकि आप डिटेल में कर चुके हो, आपने उसको कवर करना है। ठीक है, कोई आईटीपी एमटीपी आपने करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि सब कुछ आपके कहां कवर्ड है, क्वेश्चन बैंक में, सब कवर्ड है मेरे क्वेश्चन बैंक में। स्टेप नंबर फाइव, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है, लेक्चर देख लिया, लेक्चर के साथ रिवीजन कर लिया, उसके बाद पूरा रिवीजन कर लिया, पूरे क्वेश्चन बैंक की वीडियो देख ली। वीडियो देख रहे हो तो एक बार सेल्फ जरूर करना, सेल्फ कर रहे हो, किसी क्वेश्चन में अटक गए, सिर्फ उसकी वीडियो देख रहे हो तो दो बार करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर वीडियो से कर रहे हो तो एक बार वीडियो देखनी है और एक बार सेल्फ करना है क्वेश्चन बैंक, दो स्टेप हो जाएंगे फिर उसमें। उसके बाद आपने ICAI study material go through कर लिया, एंड अब आप एक दो दिन का ब्रेक लेंगे। जैसे ये सारे स्टेप मान लो मैंने आज और कल में किए हैं। Now you will take a one और टू डे ब्रेक। यहां पे मैं लिख दूं क्या, आफ्टर वन और टू डेज। यहां पे आपने होल्ड करना है, आप अगला नया चैप्टर स्टार्ट कर सकते हैं। दो दिन के बाद आपने वापस से पूरा चैप्टर रिवाइज करना है, फुल चैप्टर का रिवीजन वापस से, लेकिन इस बार रिवीजन अलग रहेगा। यहां पे हो सकता है आपने छह घंटे लगाए हो, लेकिन यहां पे आपको दो घंटे लगाने हैं या एक ही घंटा लगाना है। मेरा मानना यह है कि पहला रिवीजन ही सौ के बराबर कर लो।
एक रिवीजन ही सौ रिवीजन के बराबर कर लो कि अपने को पाँच रिवीजन करने की ज़रूरत ही ना पड़े, हम सिर्फ़ गो थ्रू करें। तो मतलब जब पहली बार पढ़ रहे हैं तो एक एक कंसेप्ट को बारीकी से पढ़ो, सारे क्वेश्चंस कर लो, आईसीएआई स्टडी मटेरियल लगा लो, तीन घंटे की जगह छह घंटे लगा लो, that is completely fine. लेकिन जब अगली बार बैठो तो आपके बस माइंड में हेडिंग देखते ही पॉइंट आपके दिमाग में आने चाहिए, आप सिर्फ़ गो थ्रू करोगे। आपने यहाँ पे फुल चैप्टर का रिवीजन करना है और लास्ट स्टेप आपने क्या करना है बेटा, स्टेप नंबर सिक्स, यहाँ पे आपने few question, selected few question मैं जनरली मार्क करवाता हूँ इंपॉर्टेंट वगैरह, उसकी आपको क्या करनी है, राइटिंग प्रैक्टिस। और स्टेप नंबर सेवन आपका आ जाता है क्या, क्या होएगा बताओ, क्या होगा? ये है आपका टेस्ट पेपर। मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ बेटा, फुल एश्योरेंस दे रहा हूँ आप लोगों को, एब्सोल्यूट एश्योरेंस, रीजनेबल नहीं, एब्सोल्यूट एश्योरेंस दे रहा हूँ। अगर आपने इस फ्लो को फॉलो करके ऑडिटिंग को तैयार किया तो आपका पेन कभी नहीं रुकेगा, चाहे वो टेस्ट पेपर हो चाहे रियल एग्जाम हो। मैं हमेशा एक बात बोलता हूं, मैं बहुत मानता हूं जिनके बारे में बोलता हूं, लेकिन मुझे पता है, मैं इसीलिए मानता हूं कि वो कभी किसी को किसी के साथ गलत नहीं करते। भगवान राम और कृष्ण भी ऊपर से नीचे आ जाए ना इतना करने के बाद, तो वो भी आपको ऑडिट में फेल नहीं कर सकते, कर ही नहीं सकते। और मैं बहुत सोच समझ के बोल रहा हूं, मैं जो बोल रहा हूं, इतना अगर आपने वन टू सेवन स्टेप, भाई इतनी मेहनत करने के बाद अगर भगवान हमें फल नहीं देगा तो कब देगा? मैंने मेरे पार्ट पे कुछ छोड़ा क्या यहाँ पे? मैंने भैया दो बार रिवीजन किया है पेपर में जाने से पहले, तीन बार। एक बार क्लास के साथ रिवीजन किया, एक बार फुल रिवीजन किया, क्वेश्चन बैंक की वीडियो देखी, क्वेश्चन बैंक को दोबारा गो थ्रू किया, फिर एक बार हंड्रेड परसेंट रिवीजन किया, आईसीएआई स्टडी मटेरियल देख लिया, भाई बच क्या गया, राइटिंग प्रैक्टिस कर ली। उसके बाद मैं जा रहा हूं, यार मैंने अपने युद्ध की तैयारी से पहले ट्रेनिंग में कोई कमी छोड़ी है क्या? कैसे फेल हो जाएँगे? अब आप ये सात स्टेप मैंने लिख दिए हैं अपनी नोटबुक में, जहाँ आपने नंबर लिखे हुए हैं, I will score 70, 80, 90 कहीं लिखे हुए हैं ना, वहाँ पे ये सात स्टेप लिख लो आप कि ये सात, क्योंकि पहली क्लास में नहीं समझ आती आपको ये बातें। मैं लेक्चर वन में अगर ये ज्ञान देता ना आपको कि आपको ये सात काम करने नहीं समझ आता, आज आप टेस्ट पेपर लिख चुके हो, आपका हाथ अटका तो आपको समझ आएगा। अब आपको लगेगा कि यार, अब आप ये देखो कि मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट आए, आपने इनमें से क्या नहीं किया था।
ठीक है, मैंने आपको बता दिया कि ऑडिटिंग में आप 90 प्लस कैसे ला सकते हो। अगर आप जब भी मुझे क्वेरी पूछोगे ना सर ऑडिट को कैसे पढ़ना है, मैं आपको इस वीडियो का लिंक भेज दूँगा, ऑडिट को ऐसे पढ़ना है। समझ आया? ये तो था एक ऑडिट को पढ़ने का तरीका। अभी तो मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट क्वेरी है, मैंने पहली क्वेरी कवर की है। ये तो था एक तरीका कि ऑडिटिंग को कैसे पढ़ना है, कैसे 80 प्लस मार्क्स लेकर आते हैं। This is the only solution. जिस दिन शुभम अग्रवाल यहाँ पे आए थे, जिन्होंने इंडिया हाईएस्ट स्कोर किया था, तो एक बच्चा मेरे पास आया, बोले सर मुझे भी तो पर्सनली गाइड कर दो आप, शुभम भैया को भी तो किया आपने। यार यही है पर्सनल गाइडेंस। आप अकेले आके पूछोगे तब भी मैं यही बताऊँगा, दस हजार बच्चे अगर मेरी वीडियो देख रहे हैं तब भी मैं उनको यही बताऊँगा, this is the only solution. Clear है बेटा? अब मैं चलता हूं सर, इसमें तो इतना टाइम ही नहीं हमारे पास। अब अगली प्रॉब्लम पे आते हैं ना, will identify problem and I will give you a solution. मैंने आपको पहले मेन सॉल्यूशन दे दिया, अगली प्रॉब्लम आती है कपिल सर क्लासेस चल रही है, इतना तो समय ही नहीं है, इतना तो टाइम ही नहीं है, मेरा ग्रुप वन का बैकलॉग है। तो हम वन बाय वन एक एक क्वेरी को उठाएँगे और उसका सॉल्यूशन आपके सामने रखेंगे, बिल्कुल प्रैक्टिकल सॉल्यूशन, कोई इधर उधर की बातें नहीं। पहली क्वेरी ये हो सकती है कपिल सर मैं दो घंटे का ट्रेवल करके आता हूं, सुबह घर से पांच बजे, छह बजे, साढ़े छह बजे निकलता हूं, यहां पर आता हूं, शाम को घर पे पहुंचते पहुंचते मुझे सात साढ़े सात बज जाते हैं, मैं रिवीजन कब करूं सर क्लास के साथ? बेटा मैं मानता हूं आपकी एक डिसीजन मेकिंग गलत हो गई, आपने फेस टू फेस क्लास लेनी ही नहीं चाहिए थी अगर आपका तीन घंटे का ट्रेवल है तो, लेकिन ले ली है आपने फेस टू फेस, तो उस केस में आपने क्या करना है मेरे बच्चे, आपने सिर्फ ये वाले काम को कंप्लीट करना है, डेली लेक्चर का रिवीजन। पहले आपने इसको कवर करना है, it will take twenty to thirty minute जो मैंने आज की क्लास में करवाया है, घर जाकर रिवाइज करने में। और उसके बाद जैसे ही आपका एक चैप्टर रिवाइज हो जाए, हफ्ते में हमारी पांच क्लास से ज्यादा तो नहीं होगी, ठीक है। आपकी जिस दिन क्लास नहीं है आप स्टेप नंबर टू को कवर कर लो। आप अगर मेट्रो में ट्रेवल कर रहे हो तो क्वेश्चन बैंक की वीडियो को ईयरफोन लगाओ कान में, कहीं मेट्रो का एक कोना ढूंढो, आराम से खड़े हो जाओ या बैठ जाओ, क्वेश्चन बैंक की वीडियो देख लो। भाई हो सकता है नहीं हो सकता है, आप डिस्टर्ब्ड फील कर रहे हो वो आपकी प्रॉब्लम है मेरे भाई। अगर आप बिल्कुल फोकस्ड हो तो पूरी भीड़ में पूरे शोर में भी आप पढ़ाई कर सकते हो, बट आपका फोकस क्लियर होना चाहिए कि मेरा ध्यान सिर्फ इधर है, साइड वाइड आगे पीछे क्या चल रहा है मुझे कुछ नहीं दिख रहा। इतना फोकस्ड होना पड़ेगा आप लोगों को कि अगर मान लो आपके सामने आ, आपके हाथ में से मोबाइल है, आपके चारों तरफ भीड़ है, बट आप इतने कंसंट्रेटेड हो कि आपके फोन में अगर ईयरफोन लगे आपका पूरा फोकस सिर्फ आपके कंटेंट पे है, उसके अलावा कहीं नहीं है। उतना फोकस आपको होना पड़ेगा। तो आप आईसीएस स्टडी मटेरियल को अभी के लिए स्किप कर सकते हो आप लोग। तो आपने क्या किया, क्लास के साथ किसी तरह से मैनेज करने की कोशिश की, फिर एक बार समय निकाल के फुल चैप्टर को रिवाइज कर लो और क्वेश्चन बैंक देख लो। ऐसे हो सकता है छह दिन लग जाए आपको एक चैप्टर करने में। लगाओ ना मेरे भाई, अगर हम यही सोचते रहेंगे, समय नहीं है, समय नहीं है, समय नहीं है तो हमारा एक चैप्टर भी नहीं होगा। और अगर आप ये सोच लो कि यार एक से शुरुआत करते हैं तो अगले पाँच दिन में एक चैप्टर तो होगा। हर चैप्टर की कवरेज 10 से 12 नंबर की है रियल एग्ज़ाम में तो कम से कम 10 नंबर पे तो आए। बेबी स्टेप्स लेने पड़ेंगे भाई, पहले 10 पहले पाँच नंबर का काम तैयार करना करना पड़ेगा, उस तरह से 40 पे आएँगे 40 से 50 पे जाएँगे, डायरेक्ट कोई 80 पे नहीं जा सकता। कोई मेरे पास घुटी है क्या, मैं मिलाऊं और पिला दूँ, ले बेटा हो गए 80 नंबर। एक एक स्टेप पे तैयार करना पड़ेगा तो आपको ये फ्लो मैनेज करना पड़ेगा। In the available time available time नहीं है, आप नहीं निकाल पा रहे डोंट वरी सिर्फ़ स्टेप नंबर वन को फॉलो करो। फिफ्टींथ अगस्त को आपका सिलेबस खत्म हो जाएगा, ये जैन वाले बच्चों के लिए है। आप उस पॉइंट ऑफ़ टाइम पे इसे फॉलो करना, उस पॉइंट ऑफ़ टाइम पे फिर टेस्ट नंबर वन से लेकर टेस्ट नंबर थर्टीन टेस्ट है टोटल बारह से तेरह टेस्ट हैं, तब आप अटेम्प्ट करना। बट अगर आपने टेस्ट नहीं अटेम्प्ट किया, आपने क्वेश्चन बैंक नहीं देखा, आपने राइटिंग प्रैक्टिस नहीं की, आपने डिटेल रिवीजन नहीं किया, मैं आपको अस्सी नंबर नहीं दिलवा पाऊँगा। पचास नंबर, पचपन नंबर, पैंतालीस नंबर आ जाए, उसको मैं, ठीक है भाई वो आप पास हो गए, आप खुश, आप तो अच्छा ही फील करोगे, बट I don't feel कि मतलब आपको क्लास लेने का कोई बहुत ज्यादा फायदा हुआ। तो ये तो था कि अगर आप ग्रुप टू की क्लासेस के साथ रिवीजन नहीं मैनेज कर पा रहे हो तो मैंने आपको बताया ट्राई करो कि एक चैप्टर हो जाए, मैं चार दे रहा हूं, आप एक कर लो, एक चैप्टर के क्वेश्चन अटेम्प्ट करो, चाहे दो हो। समझ आई बात? अगला, सर मेरा बैकलॉग पेंडिंग है, मैंने ग्रुप टू की क्लासेस ज्वाइन कर ली थी, बैकलॉग पेंडिंग है काफी बच्चों का, मैंने ग्रुप टू की क्लासेस ज्वाइन कर ली थी, बट मैं अब टेस्ट नहीं दे पा रहा हूं क्योंकि मेरा पीछे का कंटेंट बहुत पेंडिंग है। तो लेक्चर अगर आपके पेंडिंग है, सुनो जी, जो पेंडिंग है उस पर रोने से अच्छा है जो हो रहा है उसे हंड्रेड परसेंट बढ़िया तरीके से करो, क्योंकि अभी भी बहुत बढ़िया सिलेबस हमारा बचा हुआ है। लेकिन कुछ चीजें हैं जो आपको कवर करनी पड़ेगी मैंडेटरी, वो मैं लिख रहा हूं। अगर ये आपकी कवरेज है ना तो सबको पेंडिंग पड़ा रहने दो, पंद्रह अगस्त के बाद देखना। For Jain student. Chapter number one, chapter number three, ठीक है। उसके अलावा एसए नंबर 500, 501, 505, इन्हीं दो चैप्टर में मैं आपको एक कंसेप्ट करवा देता हूं जो कि है ओपिनियन का, है ना, डिफरेंट टाइप्स ऑफ ओपिनियन। अगर आपने इतना कवरेज कर रखा है तो आप टेंशन लेना छोड़ दो कि मेरा पीछे का कोई चैप्टर छूटा हुआ है, आप आगे बढ़ो। फिफ्टींथ अगस्त तक आप मेरे साथ आगे बढ़ो। अगर इतना आपको आता है आप मॉड्यूल टू आराम से कर सकते हो, कोई भी चीज कर सकते हो। और जैसे जैसे मेरी क्लासेस खत्म हो जाए आप टेस्ट पेपर दे दो, या मान लो दो दिन ऑडिट की क्लास नहीं है उसमें अपना बैकलॉग करो। सेम डे आपने कोई दो लेक्चर देखने की रिक्वायरमेंट नहीं है।
क्लियर है? तो कोई टेंशन नहीं लेनी मेरे पीछे के पंद्रह लेक्चर पेंडिंग है, बीस लेक्चर पेंडिंग है। नहीं मेरे भाई, आपने सिर्फ़ chapter one, three, five hundred, five zero one, five zero five और ओपिनियन की नॉलेज होनी चाहिए and just go with me. मेहनत करो, अब जो बचा हुआ है पोर्शन उस पर मेहनत करो, उसके बाद स्टार्टिंग का कवर करना और फिर टेस्ट पेपर अटेम्प्ट करना। तो ये तो हो गया जिनका ग्रुप टू का ऑडिटिंग का बैकलॉग है या जो भी बाकी बैकलॉग है वो अपने टीचर से पूछना कि मिनिमम क्या करके हम आगे बढ़ सकते हैं। Now will talk about group one backlog. काफी बच्चों के ग्रुप वन के भी पेंडिंग लेक्चर हैं। अगर किसी के ग्रुप वन के पेंडिंग लेक्चर हैं मेरे भाई और आपकी तीन लेक्चर चल रहे हैं अभी, auditing, costing and FM, please मेरी हाथ जोड़कर आप लोगों से विनती है, आप उनको पेंडिंग ही रहने दें। आपने ऑडिट का मान लो हंड्रेड परसेंट कवर किया हुआ है, बट आपका ग्रुप वन के कोई दस, बीस, पच्चीस लेक्चर पेंडिंग है, अभी आप उसकी टेंशन ना लें। अभी आपका फोकस कहां होना चाहिए, जो तीन सब्जेक्ट चल रहे हैं उन पर होना चाहिए। फिफ्टींथ अगस्त को you will have half day with you, हाँ या ना? जहां तक मेरी नॉलेज है ना, पंद्रह से उन्नीस अगस्त तक आपकी छुट्टी है। मैं गलत हो सकता हूं बट जितना मुझे पता है फिफ्टीन टू नाइनटीन अगस्त आप लोगों की छुट्टियां हैं। ऑडिट तो खत्म हो चुका होगा, ठीक है, बाकी आप सर से कंफर्म कर लेना है या नहीं है, क्योंकि बहुत पहले की प्लानिंग में लिखा गया था कि ये चार दिन छुट्टी है। तो आप उनमें बैकलॉग कवर करना, जिस दिन क्लास नहीं है बैकलॉग कवर करो, जो भी आपको कवर करना है। तो ये था उन बच्चों के लिए जिनकी ग्रुप वन की क्लासेस पेंडिंग है। ऑडिट की अगर पेंडिंग है तो बस आपने इतना कवर करना है, आप आगे मेरे साथ चलो, और ऑडिटिंग में अगर नंबर लेने हैं तो ये मॉडल आपको फॉलो करना पड़ेगा, and you can replicate this model for all the subjects. जब तक आप इस लेवल पे तैयारी नहीं करोगे बहुत अच्छा अचीव नहीं कर पाओगे। एक स्टूडेंट था यार, यहीं तो बैठे थे वो, नौ नंबर थे और अगली बार हाईएस्ट थे, nine in first paper and highest in second paper. भाई कैसे हाईएस्ट आए? पहले पेपर में कह रहे ना ही तो मैंने अच्छे से रिवीजन किया था, ना ही क्वेश्चन बैंक किया था, ना ही राइटिंग प्रैक्टिस की थी। कह रहे सर टेस्ट पेपर टू में मैंने अच्छे से रिवीजन भी कर लिया, राइटिंग प्रैक्टिस भी कर ली, आपका पूरा क्वेश्चन बैंक का वीडियो देख के उसको भी कर लिया, हाईएस्ट आ गए। अरे भैया सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं है, सफलता का सिर्फ एक ही गुरु मंत्र है, that is मेहनत। आपने मेहनत कर ली, आप सबसे टॉपर हो मेरे भाई। अगर किसी बच्चे को लगता है ना यार ये होशियार है, भाई वो घंटा होशियार नहीं है, वो रोज जाके छह घंटे पढ़ रहा है, भाई वो मेहनत कर रहा है। आप मेहनत करोगे, आप, आप भी कर लोगे। हम कोई बहुत हार्ड एंड फास्ट काम नहीं कर रहे हैं, बहुत सिंपल चीज पढ़ रहे हैं। अब मैं आपकी जो भी पढ़ाई से रिलेटेड क्वेरी है उसके अलावा कहीं नहीं भटकना। अगर आपकी क्वेरी है आप मुझसे हैंड रेज कीजिए। Live class student can also ask me relevant queries, ताकि ये सेशन पूरा रेलेवेंट रहे और उसके बाद मैं इसको क्लोज करूंगा। चाहे आप सिर्फ ऑडिटिंग से रिलेटेड पूछ लो या पढ़ाई से रिलेटेड पूछ लो या आपकी कुछ प्रॉब्लम्स हैं उसके रिगार्डिंग आप मुझसे बात कर सकते हैं। हाँ जी, माइक दीजिएगा बच्चों को please. Live class can also ask. Sir metro में मोबाइल खींच लेते हैं, बेचारों का फोन चोरी हो जाएगा। यार ये देखो अब आपकी टेंशन है, आपका फोन चोरी हो जाएगा, आप चोरी हो जाओगे, वो आप देखो।
हाँ जी, किसी को क्वेरी पूछनी है और should I close the session और यूट्यूब पे अगर ये वीडियो मैंने डाली है और अगर कोई देख रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में भी अपनी क्वेरी डाल सकते हो। समय मिलेगा तो ज़रूर रिप्लाई करूँगा, गारंटी नहीं दे रहा। हाँ बेटा, आप माइक ले लीजिए ताकि आपकी क्वेरी बेटा कोई बात नहीं करेगा, बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन चल रहा है। हाँ जी बेटा।
सर रिवीजन कैसे प्लान करना चाहिए? रीजन क्योंकि ग्रुप वन के भी अगर लेक्चर पेंडिंग है तो उसके बाद कैसे रिवीजन प्लान करें?
रिवीजन कैसे प्लान, माइक बंद करो, बटन दबाओ। आप तब तक रिवीजन नहीं प्लान कर सकते जब तक आपके लेक्चर कंप्लीट ना हो। तो पहला फोकस आपका ये होना चाहिए कि भाई मेरे को मेरे लेक्चर कंप्लीट करने हैं, उसके बाद मैं रिवीजन प्लान करूँगा। आप यार हमारे पास समझो लिमिटेड आवर्स हैं, मैं उसमें लेक्चर भी देख रहा हूँ तो रिवीजन प्लान ही नहीं हो सकता। जो चीज़ हो ही नहीं सकती उसकी टेंशन क्यों लेनी है मेरे भाई? जो चीज़ हो ही नहीं सकती प्रैक्टिकली तो उसको आप परेशान मत हो। जो लेक्चर चल रहे हैं, जो तीन सब्जेक्ट चल रहे हैं, बस उन्हीं को रिवाइज करो। मेरे को लगता है अगर आप इन तीन को भी रिवाइज कर पा रहे हो तो it's a big big achievement. तो लेक्चर खत्म होने के बाद ही आप रिवीजन प्लान करोगे और तब मैं एक नई गाइडेंस वीडियो लेकर आऊँगा समवेयर अराउंड अगस्त एंड कि कैसे जैन के लिए बोथ ग्रुप को प्लान करना है। सितंबर के लिए अगर कोई प्रिपेयर कर रहा है तो भैया आपका सिलेबस एक महीने सवा महीने पहले तो पक्का कंप्लीट हो जाना चाहिए। कैसे होगा वो अब आप देख लो क्या पेंडिंग चल रहा है आपका। उससे पहले आप इन छह स्टेप को नहीं फॉलो कर रहे हो चलेगा, ये आप तब फॉलो कर लीजिएगा जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाए। क्लियर है? सितंबर के भी स्टूडेंट होंगे तो जब तक आपके क्लासेस नहीं कंप्लीट होगी ना यार, मैं आपको ओवर बर्डन और प्रेशर में नहीं डालना, टेंशन नहीं पैदा करनी यहाँ पे। कूल रहो, लाइट रहो, पहले अपने सिलेबस को कंप्लीट करो, वो कंप्लीट हो जाए फिर इस मॉडल को फॉलो करके पढ़ाई कर लो, पास हो जाओगे। पास हो जाओगे। मैं अस्सी नब्बे नंबर की तो बात नहीं करूँगा आपके साथ, बट पास हो जाओगे क्योंकि आप ऑलरेडी बहुत डिलेड हो। हाँ जी, एनी अदर क्वेरी? एक बहुत बेसिक क्वेरी है, सर मैं याद करता हूँ और भूल जाता हूँ, आज मैंने याद किया कल भूल जाऊँगा। आप इस मॉडल को फॉलो करके याद करो और फिर भूल के दिखाओ। मैं ईमानदारी से बता रहा हूँ, आप इसके हिसाब से तैयारी करके दिखाओ और फिर भूल के दिखाओ। आपको पता है चैप्टर वन का टेस्ट कितनी बार हो चुका आज? भाई आप समझो, वो बच्चा मेरे से पहली क्लास में बोलता है सर अस्सी कैसे लाएँ, मैं कहता हूँ सिर्फ मेरी बात मान ले। शुभम आया था, बोले सर ने जो बोला बस वही किया। अगर किसी बच्चे ने ईमानदारी से मुझे फॉलो किया है, जो यहाँ बैठे हैं या जो लाइव में देख रहे हैं कैसे भी, तो आज आपका चैप्टर वन का टेस्ट तीन बार हो चुका है। मतलब अगर किसी बच्चे ने ईमानदारी से रिवीजन किया है तो उसने क्लास के साथ रिवाइज किया होगा, टेस्ट वन के लिए रिवाइज किया होगा, टेस्ट टू से पहले रिवाइज किया होगा, और आज टेस्ट थ्री के लिए रिवाइज किया होगा, और टेस्ट फोर में भी आ रहा है कौन सा, चैप्टर नंबर वन। भूल के दिखाओ मुझे आप चैप्टर नंबर वन।
तो आप जब पेपर ही नहीं दोगे, multiple revision is the only solution आपकी प्रॉब्लम का, जो भूल जाते हैं। ठीक है? अब मल्टीपल रिवीजन एक ही दिन में दस थोड़ी ना करने हैं, एक ही दिन में दस रिवीजन थोड़ी ना करने मेरे भाई। पहली बार में छह घंटे लगाने हैं, दूसरे रिवीजन में आप देखना ऑटोमेटिकली वो तीन चार हो जाएँगे, तीसरे में वो दो तीन घंटे हो जाएँगे। कौन सा ऐसा स्टूडेंट है मेरी क्लास में जिसने तीन पेपर अटेम्प्ट किए आज तक के? किए बेटा तीनों ईमानदारी से रिवीजन करके किए हैं। पहले चैप्टर को रिवाइज करने में आपको कितना समय लगेगा अभी मत बोलना, माइक दो भाई इनको, ईमानदारी से बताना। और पहली बार कितना लगा था वो भी बताना, आपने पहली बार जब रिवीजन किया था। प्लीज कम, मैं तीनों स्टूडेंट से ही जिन जिन ने आपकी बेंच पे किया है पास कर दो एक बार, आपका नाम और आप मुझे बताइएगा पहली बार में आपको कितना समय लगा था, थर्ड रिवीजन में कितना समय लगा।
सर पहले बारे में तो अराउंड चार घंटे लगे थे। हाँ फिर मैंने लिखा क्योंकि मुझे लिखने की बहुत आदत है। हाँ राइटिंग प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा फिर क्वेश्चन बैंक मोस्टली आपके टेस्ट के क्वेश्चंस भी क्वेश्चन बैंक में से ही है। और फिर उसके बाद और कम लगा दो घंटे और इस बार तो लगा ही नहीं क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगा। जैसे स्टार्टिंग में मुझे क्लासेस से थोड़ी प्रॉब्लम हुई कि मुझे समझ नहीं आ रहा और बहुत हार्ड लग रहा है ऑडिट। फिर उसके बाद चैप्टर वन टू थ्री पर ही सब कुछ बेस्ड है, बाकी का मुझे अच्छे से समझ आ रहा है। यही है बस क्वेश्चन बैंक करते रहो और मेन प्रैक्टिस लिखी।
तो इस बार आपको चैप्टर वन में कितना टाइम लगा?
मुश्किल से सर आधा घंटा, आराम से बहुत।
प्लीज पास द माइक. बेटा आपका नाम?
सर अंशिका शर्मा।
अंशिका, बताइए please, just share your journey, ठीक है?
सर चैप्टर फर्स्ट में तो जब पहला टेस्ट हुआ था तो उसमें तो काफ़ी टाइम लगे थे, around four to five hours something.
Four to five hour first revision chapter one, ठीक है बेटा।
हाँ जी सर। फिर सेकंड में उसका जस्ट हाफ ही लगा, ज़्यादा नहीं लगा था, क्योंकि मैं लिखती हूँ नोट्स, मैं खुद बनाती हूँ शॉर्ट नोट्स जो भी बना पाती हूँ मैं। और फिर जब अभी जब टेस्ट के लिए प्रिपरेशन किया था तो क्वेश्चन बैंक जस्ट देखा था, जस्ट क्वेश्चन किए थे और वो जो शॉर्ट नोट्स मैंने प्रिपेयर किए थे खुद से तो उससे ही बस किया और प्रॉपर पूरा हो गया था।
तो कितना टाइम लगा आपको चैप्टर वन को प्रिपेयर करने में?
वही one hour something.
One hour. Please pass the mic.
तो मैंने चैप्टर वन क्लासेस के साथ साथ ही रिवाइज किया था, तो वो एक्यूमुलेट होता रहा, याद होता रहा। फिर टेस्ट से पहले एक बार टू आवर्स लगे, फिर इस बार वो वाला क्वेश्चन याद करने में टाइम लगा था कि मिसलीड नहीं करना चाहिए। बाकी
तो how much time you took like to revise chapter one?
Forty five
45 minutes. And tell me now one thing, for test number 4 again we have chapter number 1 in our syllabus. So how much time do you guys need for chapter number 1?
thirty.
30 minutes. Please thank you for your answer.
Thank you.
Mic आप बंद कर दीजिए। तो this is the only solution जो बार-बार भूल जाते हैं। आप ही के पास क्वेश्चन है and if you ask yourself honestly you will get the answer. There is no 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 shortcut for the success. ये चीज आप अपने दिमाग में बिठा लीजिए। हाँ जी, any other query for the live class student?
राधिका पूछ रही है, सर, काफ़ी जगह पे पॉइंट सेम होते हैं तो उस चीज़ को कैसे ओवरकम करें? जजमेंट अपने आप से पूछो यहाँ पे कौन कौन से पॉइंट आने चाहिए। मैनेजमेंट डेटा नहीं दे रहा है तो क्या पॉइंट आने चाहिए? मैनेजमेंट ने डेटा दे दिया, गलत है तो क्या पॉइंट आने चाहिए? तो ask yourself use your judgement वही एक सॉल्यूशन है। कोई दूसरी क्वेरी किसी की? किसी को कुछ पूछना है? सबकी क्वेरी रिजोल्व हो गई? जो भी स्टूडेंट यहाँ पे आए थे, क्या सबकी क्वेरी रिजोल्व हो गई? प्लीज़ टेल मी ऑडिट भूल जाते हैं this is the solution multiple revision but अच्छे से रिवीजन करते हुए सेवन स्टेप फॉलो करो। ऑडिट समझ आ गया, याद नहीं होता दिस इज़ द सॉल्यूशन भूल ही नहीं पाओगे लाइफ में कभी। जब एक चीज़ अच्छे से रिवाइज करते हैं समय समय पे उस चीज़ को टेस्ट देते हैं। भाई तेरा पेपर ले रहा हूँ आपके मैं। कोई आपको ऐसे भी उठा के पूछ लेगा ना नींदों में, उठ, और वो कोई क्वेश्चन बोल देगा तो पॉइंट निकलेंगे मुझसे कि भाई मैं बता रहा हूँ, तेरा पेपर लिख दिए तो। चलो जी, मेरे हिसाब से आपकी मोस्टली क्वेरी रिजोल्व हो गई है, अब बस डाउट है कि मैं कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा। अब आपके मन में डाउट है, सेल्फ डाउट कि मैं कर पाऊँगा। मैं कह रहा हूँ आप कर पाएँगे, आप करना स्टार्ट तो कीजिए। मुझे बड़ा सेल्फ डाउट था जब मैंने जिम स्टार्ट किया था, बहुत सेल्फ डाउट था। मैं आपको ईमानदारी से बता रहा हूँ, मैंने अपनी लाइफ में कभी जिम नहीं किया टिल दिस एज. बड़ी सरप्राइजिंग बात होगी, बट मैं योगा करता था, मैं बॉडी वेट वर्कआउट करता था शुरू से ही, मैंने जिम नहीं किया। दोनों में बड़ा डिफरेंस है बेटा, एक एक वेट लिफ्टिंग है, एक बॉडी वेट वर्कआउट है। तो मैं बॉडी वेट वर्कआउट या फिर योगा, इन सब चीज में ज्यादा बिलीव करता था। मेरे को कभी भी मसल्स, बाइसेप्स, ट्राइसेप्स, चेस्ट या एक बल्कि बॉडी मेरे को नहीं बनानी थी। मेरा काम ऐसा था कि वी आर वेरी बिजी, तो भाई थोड़ा थोड़ा बस थोड़ा सही रहे जिंदगी में, कोई बीमारी ना लग जाए, उतना मैं करता था। तो I was very self doubtful कि मैं वर्कआउट कर भी पाऊँगा, मैं भाग भी पाऊँगा, मैं मतलब इतना वेट उठा भी पाऊँगा। और अभी भी अगर आप देखेंगे मैंने 37 डे वर्कआउट किया है, मेरा 38 या 39th डे ऑफ वर्कआउट आज है। और मैं आपको बिलीव मी नॉन स्टॉप 10 की स्पीड पे आज मैं 12 मिनट तक भाग लेता हूं, और जो कि मेरे लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है। शायद आपके लिए बहुत छोटी चीज हो क्योंकि आप लोग बहुत यंग हो कि सर 12-15 मिनट तो मैं 20 की स्पीड में भाग लूँगा। For you it's maybe a small thing, but for me it's a big achievement. Plank समझते हो आप लोग? मैं 30 सेकंड प्लैंक में गिर जाता था, 30 second, 30 second. But if you challenge me, I will plank for 6 minute non stop right now, 6 minute. तो मेरे को लगता है अगर हम सेल्फ डाउट में ही रहेंगे ना तो हम कभी नहीं कर सकते। बट अगर आपने करना स्टार्ट कर दिया, बेबी स्टेप लेने पड़ेंगे यार। पहले ही दिन मैं सोचूं यार मेरा कोर भी स्ट्रोंग हो जाए, मेरे बाइसेप्स भी बन जाए, मेरी मैं बढ़िया बॉडी फिटनेस में आ जाऊँ, वो नहीं होगा। मेरे ट्रेनर ने पूछा व्हाट्स योर गोल, मैंने कहा, यार we will set goals later on let's create a base first मतलब मेरे ट्रेनर कहता है, यार सर, मैं तो आपसे सीख रहा हूँ, मुझे लग रहा है। उसने मेरे से क्वेश्चन पूछा on day one sir can you please tell me what's your goal मैं बहुत हेफ्टी अमाउंट पे करता हूँ अपने ट्रेनर को। एक दिन के तीन हज़ार रुपए देता हूँ उसको। एक दिन के तीन हज़ार। बोला, Kapil sir please tell me what's your goal मैंने कहा, अंकित नाम है उनका। मैंने कहा, अंकित, मैं उनको सर बोलता हूँ, भाई भी बोलता हूँ। मैंने कहा, अंकित भाई let's not make any goal at this point of time my priority and my main goal is only consistency मैंने कहा, मेरा बस गोल ही यही है अभी कि मैं वर्कआउट कर लूँ, और कोई गोल नहीं है। बोला, सर, आपको वेट लिफ्टिंग वेट आपको रिडक्शन कटिंग कोई गोल? मैंने कहा, कोई गोल नहीं है मेरे भाई, सिर्फ़ गोल इतना है कि तू मुझे घर पे से जिम में लेकर आएगा रोज, हफ़्ते में चार दिन। तूने अगर इतना कर दिया, मैं सारे गोल अचीव कर लूँगा। बट पहला गोल कि मैं पढ़ना स्टार्ट कर दूँ। समझ रहे हो मेरी बात? तो मेरा कोई गोल नहीं है। आज के दिन में अगर कोई पूछता है कि आपका टारगेट क्या है, मेरा टारगेट ये है कि मैं सौ दिन पहले लगातार जिम चला जाऊँ। यार मैं जिम जाऊँगा, ट्रेनर मेरे साथ है, प्रोफेशनल लेवल का जो एथलीट होता है वो मेरे साथ है, तो आपको नहीं लगता वो सौ दिन में मुझे तैयार कर देगा, दो सौ दिन में तैयार कर देगा और एक रेगुलरिटी बनेगी। तो आपको भी बेटा मैं सेम तरीके से गाइड करना चाह रहा हूँ, don't make any any type of goal जो टेंशन दे आपको। ऐसा कोई गोल मत बनाओ जिसके लिए एक स्ट्रेस रहे माइंड में। गोल ये बनाओ कि दो घंटे आराधना, यार किताब पे इतना प्यारा नाम लिखा है मैंने आपके लिए। आपका गोल सिर्फ़ ये होना चाहिए कि बस मुझे डेली ऑडिटिंग के सब्जेक्ट को पढ़ना है and believe me with this seven step model you will crack everything. इस सेशन में इतना ही। जिस बच्चे ने इन चीजों को ईमानदारी से फॉलो कर लिया, आपको लाइफ में कभी किसी से ये पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मेरे से भी आज के बाद कि ऑडिटिंग को कैसे पढ़ना है। अगर अभी भी दिक्कत आएगी तो आपके टेस्ट नंबर फोर भी है, इन स्टेप को फॉलो करने के बाद अगर आपको दिक्कत आएगी मैं यही हूं, will find out a solution for you. आज के लिए इतना ही, bye bye guys, take care, keep enjoying audit with Kapil. जय हिंद दोस्तों। Still you have any query you can ask me. कोई स्टोरी? चलो भाई वीडियो को वीडियो को बंद कर दो यहाँ पे। निवास भाई वीडियो को बंद कर दीजिए और वापस से रिकॉर्डिंग चालू कर दीजिए। स्टोरी देखो, स्टोरी आप लोग पूछ लो मुझसे।